So hello students, so Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है। सो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है, हम लोग इन सेशंस के अंदर Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। तो बात करें Current affairs की, March 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के Current affairs को हम लोग 70 Days के अंदर कवर अप करेंगे, यानी कि मोर देन वन ईयर्स के Current affairs को हम लोग 70 Days के अंदर कवर अप कर लेंगे before the prelims of 2021। Clear है स्टूडेंट्स? और याद रखिए स्टूडेंट्स, Current affairs आपके Prelims प्लस Mains पर्सपेक्टिव से जो भी इंपॉर्टेंट Current Affair रहता है वो हम लोग सारे के सारे इन्हीं सेशंस के अंदर वेल एक्सप्लेन्ड मैनर से कवर अप कर रहे हैं। और अगर मैं बात करूं, अभी तक हमने March, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त एंड सितंबर को कवर अप कर लिया है और अब हम अक्टूबर 2020 के Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। अभी तक का हमने अक्टूबर के ऊपर दो सेशंस को अटेंड किया है और आज हमारा सेशन यानी कि थर्ड सेशन अक्टूबर 2020 के Current affairs के बेसिस पे ही रहने वाला है। तो स्टूडेंट्स, थर्टी एट्थ लेक्चर को आज मैं शुरू करने जा रहा हूं based on the October 2020 current affairs lecture. Clear है? और मैं अगर अपने इंट्रोडक्शन दूं तो myself Karam Agarwal, I am the current affair mentor in the Abhimanyu IAS। तो लीजिए स्टूडेंट्स, हम लोग आज का अपना सेशन शुरू करते हैं। अगर आज की सबसे पहली न्यूज की मैं बात करूं, यहां पे रहेगी United States of America aircraft refuelling at the Andaman and Nicobar Island. तो यहां पे थोड़ा सा ध्यान में रखना आप लोग, क्लियर है? मैं शुरू करता हूं यहां पे। तो यहां पे लिखा गया आपका कि USA Navy P eight A long range maritime patrol aircraft, focus करना हर एक चीज को। और मैं अभी शुरू करने से पहले एक अनाउंसमेंट करना चाहूंगा उन न्यू लर्नर्स के लिए जो आज मेरा सेशन पहली बार देख रहे हैं कि हम लोग हर एक सेशन के अंदर कुछ ऐसे न्यूज रहते हैं जहां पे डाटा एड ऑन काफी करवाया जाता है, तो आप लोग वो डाटा को अपने साथ पैरेलल लिखते जाइएगा। क्लियर है? तो यहां पे लिखा गया कि अ यूएसए नेवी का P eight A long range maritime patrol aircraft है, जो जिसको आप लोग एमपीए बोलते हैं, landed at Port Blair in the Andaman and Nicobar Island, Andaman and Nicobar Island पे for the refuelling under the bilateral logistic support agreement. कौन सा? Bilateral logistic support agreement. Clear?
अब अगर आगे चला जाए अभी तो यहाँ पे लिखा गया कि ये पहली बार हुआ है। मैं इसको इंपॉर्टेंट मार्क करता हूं क्योंकि यहाँ पे ना कुछ चीजें इंपॉर्टेंट रहती हैं कि this is the first time the USA got access to Andaman and Nicobar under the logistic exchange memorandum of agreement, जिसको आप लोग बोलते हो लेमोआ, L E M O A। अब ये L E M O A जिसको आपने अभी पढ़ा कि logistic exchange memorandum of agreement, उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए यहाँ पे। तो मैंने एक पिक्चर की कटिंग यहाँ पे लगाई है न्यूज़पेपर की। तो क्या चीजें कहते, logistic exchange memorandum of agreement stands for, उसका डेफिनेशन आ चुका है, और tweaked India specific version of the logistic support agreement which the USA has with several countries it has close military ties। यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के ऐसे कई देशों के साथ ऐसे एग्रीमेंट्स हैं, यानी कि इस एग्रीमेंट के अंतर्गत क्या चीज दिखाई गई है, क्लोज, क्या लिखा यहाँ पे, several countries close military ties, दोनों देशों के बीच में मिलिट्री टाइज। और लिखा गया कि one of the four foundational agreements with the US. Clear? Even लिखा गया कि the pact give access to both the countries to designate military facilities on the either side. दोनों देशों में हम लोग अपना मिलिट्री को डिप्लॉय भी कर सकते हैं। It cover four areas. अब ये जो एग्रीमेंट हुआ भारत और यूएसए के बीच में, ये कौन कौन से एरियाज को कवर अप कर रहा है? एक तो पोर्ट कॉल्स को, ज्वाइंट एक्सरसाइजेस को, training and the humanitarian assistance and the disasters relief को। क्लियर? और लिखा गया USA has similar agreement with the NATO partners. NATO partners के साथ भी यूएसए के इसी तरीके से एग्रीमेंट हो रखे हैं, for example like Japan, Philippines, Pakistan and Jordan. Clear? याद रखिए मैं आपको यहाँ पे स्किप कर गया ये चीज, सॉरी ये न्यूज आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी students for the GS paper two and GS paper three के लिए। क्लियर है? बढ़े आगे। अगर कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखकर बताइएगा। क्लियर है ना? ओके, आगे लिखते देखते हैं। तो यहां पे एक बेसिक डेफिनेशन आ गया कि it allow both countries to have access to each other's designated military facility for refueling the replenishment signed by the India in the 2016। ये मैं आपके प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट बोलता हूं क्योंकि यहां पे ना logistic exchange memorandum of understanding का एक बेस बना दिया गया कि ये एक ऐसा एग्रीमेंट है जो दोनों देशों को असेस करता है design military facilities in both the countries. और भारत ने लीमो को एग्रीमेंट है जो यूएसए के साथ साइन किया गया 2016 के अंतर्गत। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक?
ओके, आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा कि general security of military information agreement क्या चीज है, तो देखिए यानी कि GSOMIA, GOSMIA, general security of military information agreement, ये क्या अलाउ कर रहा है? ये अलाउ करता है militaries to share the intelligence. याद रखें मिलिट्री को इंटेलिजेंस के लिए जो इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन रहती है, डाटा रहता है, वो दोनों के बीच में शेयर करना, गैदर बाय देम, ठीक है। और भारत ने इसको साइन किया 2002 में। यहां पे मैं आपको एक चीज हाईलाइट करने के दिखाना चाहूंगा स्टूडेंट्स, ये चीज याद रखेगा, अगर बात की जाए logistic exchange memorandum of agreement, तो वो भारत ने यूएसए के साथ साइन किया 2016 में, याद रखें। एंड जो एक आया general security of military information agreement, वो भारत ने यूएसए के साथ साइन किया था 2002 में। ये चीज आप लोग याद रखें, ईयर्स को काफी ज्यादा यहां पे ध्यान में रखना होगा, क्लियर है, क्योंकि कभी-कभी पूछा जा सकता है arrange these agreements in the chronological order, clear है ना। तो हम लोग कुछ भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं यूपीएससी से। तो आगे बढ़ते हैं, यहां पे लिखा an extension to the GOSMIA. अब इसका एक्सटेंशन अगर बताया बढ़ाया जाए तो लिखा the industrial security annex ISA was signed at 2+2 dialogue in 2019। जो इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी एनेक्स है, अब ये क्या चीज है, हम इसके ऊपर थोड़ा डाटा एड ऑन भी करेंगे आज ही। तो यहां पे लिखा ये साइन किया गया था 2019 में, ठीक है। Even the industrial security annex provide a framework, ये एक ऐसा फ्रेमवर्क प्रोवाइड करवाया जा रहा है for exchange and the protection of classified military information between the USA and the Indian defense industries, again important. यहां पे आपका इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी एनेक्स का आधार बताया गया, उसका बेस बता दिया गया कि क्या था, कि यही इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी एनेक्स है जिसके आधार पे दोनों देशों के मिलिट्रीज यूएसए और इंडिया क्या करेंगे, एक्सचेंज करेंगे और प्रोटेक्ट करेंगे क्लासिफाइड मिलिट्री इंफॉर्मेशंस को, clear, between the two countries. Okay, तो students what do you mean by industrial security annex, तो यहां पे डाटा एड ऑन कीजिए आप लोग। इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी एनेक्स तो क्या चीज है, देखिए नंबर वन, तो यहां पे लिखा गया कि जो आपका आईएसए यानी कि इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी एनेक्स है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में आईएसए बोलते हैं, कि ISA to the COSMIA will provide a framework for exchange and protection of classified military information. हालांकि ये हमने अभी पढ़ा, इसी को पढ़ा, बट ये डाटा इंपॉर्टेंट रहेगा। मैं फिर से इसीलिए रिपीट कर रहा हूं, ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी, ये क्रक्स रहेगा हमारे लिए, Mains पर्सपेक्टिव के लिए याद रखेगा। Military information between the United States and Indian defense industries. Clear है स्टूडेंट्स? अब आगे अगर चला जाए तो इसी के लिए कि this will further promote. अब हमारे लिए ये चीजें इंपॉर्टेंट रहती हैं कि अब आगे ये फर्दर क्या प्रमोट कर रहा है। मैं पेन का कलर चेंज करके लिख देता हूं आपके लिए क्योंकि डिफरेंट है। मेक इन इंडिया, यहां पे ध्यान दो जी स्टूडेंट्स, मेक इन इंडिया को भी आपका ये प्रमोशन में हेल्प कर रहा है। क्लियर है? In the defence sector. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? इवन आगे भी लिखते हैं तो यहां पे लिखा गया कि in accordance with the budget announcement, in accordance with the budget announcement, कौन सा 18 से लेकर 2019 के बजट की बात की गई है। The government has already decided to set up two defense industrial corridors in the country One in the UP and another in Tamil Nadu. तो यहां पे फोकस कीजिए कि इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी एनेक्स के अंतर्गत ही हमने अनाउंसमेंट भी किया बजट के अंदर 2018 से 2019 के अंदर कि भारत भी एक डिफेंस इंडस्ट्रीज को बनाने जा रहा है, जो मेक इन इंडिया को भी प्रमोशन दे रहा है। ये एक, एक बनाया गया यूपी के अंदर और एक बनाया जाएगा तमिल, सॉरी एक बनाया जाएगा यूपी के अंदर और एक बनाया जाएगा तमिलनाडु के अंदर। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? तो ये डाटा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहता है, इसको प्लीज नोट डाउन करके रखिए या फिर एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग। क्लियर है? आगे चलते हैं। तो यहां तक तो I hope आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। क्लियर है? तो नेक्स्ट देखिए, अब यहां पे आता है बेका की बात की जाती है, जो आप लोग बोलते हो basic exchange and cooperation agreement for the geo spatial cooperations. Clear है ना? तो यहां पे क्या चीजें देखिए, लिखा गया the USA is looking forward, अब यूएसए और भी आगे देख रहा है to sign, sorry to India signing the BECA, कि भारत अब बेका को भी साइन करे यूएसए के साथ at the next India USA 2+2 ministerial dialogue likely to be held in the October 2020। ये अब यूएसए का देख मतलब फ्यूचर प्लानिंग है आगे। क्लियर है? अब यहाँ पे लीमुआ को, को हम लोग देख चुके थे। अब यहाँ पे कुछ और फर्दर देखा जाए तो कहते हैं प्रोवाइड लॉजिस्टिक सपोर्ट, लेमुआ के अंतर्गत लिखा गया will not involve stations of USA troops on the Indian soil. Clear है? नेक्स्ट लिखा गया good for the USA forces rebalancing to the Asia Pacific, कि Indian forces really operate far away from the shores, Djibouti तक जाएगा। इवन अगर यहाँ पे लिखा जाए, देखा जाए तो communication interoperability and the security memorandum agreement भी एक हुआ था। तो इसी के अंतर्गत क्या था कि technology enabler to help transfer high tech avionics, encrypted communication and electronic system to India. Clear है? अगर मैं बेका की बात करूं तो लिखा गया USA says BECA will help India with advance satellite and the topographic data for the long range navigation and the missile targeting. Important है। यहां पे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने भारत के लिए एडवांटेजेस बताया कि अगर भारत बेका को ज्वाइन करता है तो वो उसके लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा, but India which has its own satellite imaging capabilities unwilling for the American digital sensors to be positioned on its soil. Clear है?
चलें आगे। अब यहां पे लिखा कि BECA will allow India to use the geospatial sorry geospatial maps of the USA to get pinpointed military accuracy of the automated hardware system and the weapons such as the cruise and the ballistic missiles. अब भारत यहाँ पे बोलता है कि भारत के पास अपनी मिसाइल, सॉरी, अपनी सैटेलाइट्स हैं, इसीलिए तो वो अनविलिंगली शो कर रहा है अमेरिका को कि अमेरिका की जो डिजिटल सेंसर सैटेलाइट है वो भारत के मिट्टी की तरफ पोजीशन की जा सके, क्योंकि इससे हर एक मूवमेंट यूएसए को दिखेगी। तो ये चीज है, क्लियर है। अब स्टूडेंट्स यहां पे आप लोग थोड़ा सा फिर से डाटा ऐड ऑन कीजिए about the basic exchange and the cooperation agreement for the geospatial cooperations, that is your BECA. तो लिखें नंबर वन, यहां पे क्या चीज है, कहते हैं it will allow, it will allow India to use the geospatial maps of the USA to get pinpoint military accuracy of automated hardware system and weapons. हालांकि जो हमने चीज पढ़ी ये एक बेका का एक बेसिक डेफिनेशन है जो क्रूज मिसाइल्स और बैलिस्टिक मिसाइल्स के लिए हेल्प करेगा भारत के लिए। क्लियर है? तो आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे strategic significance of the Andaman and Nicobar island के अंतर्गत क्या चीज है यहां पे देखिए। यहां पे लिखा गया कि it is close to the Strait of Malacca. हालांकि ये एक चीज है जो अंडमान और निकोबार आइलैंड है वो मलाका स्ट्रेट के बिल्कुल पास रहता है, बिल्कुल ठीक है ना। And global sea lanes of the communication, बिल्कुल करेक्ट। और लिखा कि जो अंडमान और निकोबार आइलैंड है हैज बिकम एन इंपॉर्टेंट एलिमेंट, ये एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है, याद रखें ये एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट प्ले करता है of the India's Act East policy. Important मैं यहां पे मार्क करूंगा, प्रीलिम पर्सपेक्टिव से ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी कि Andaman and Nicobar island has become an important element of India's Act East policy of engaging with countries in the region east of India. Clear?
इवन लिखा गया कि जो Andaman and Nicobar chain of islands could be used as, अब ये जो चेन है उसको हम लोग यूज करेंगे as a basis for the Indian maritime power projection into the Indo-Pacific and even beyond into the Southwest Pacific. Clear है? ये चीज आपके लिए Mains प्लस प्रीलिम पर्सपेक्टिव दोनों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। ये डाटा हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहता है स्टूडेंट्स। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे लिखा गया कि इसी के अंतर्गत जो अंडमान और निकोबार आइलैंड है could be use for the India's third fleet, यानी कि other two are the western and the eastern fleets, बिल्कुल करेक्ट है। And the transshipment hub at the Car Nicobar could potentially be strategic game changer rivaling the port of Singapore and the Colombo. यहां पे सिमिलैरिटी दिखाई गई है अंडमान और निकोबार के पोर्ट की। याद रखें अंडमान और निकोबार के पोर्ट को कंपैरिजन में लेकर आया गया है जो सिंगापुर और कोलंबो के पोर्ट है, जो काफी बिजिएस्ट पोर्ट रहते हैं, और ये स्ट्रेटेजिक रोल भी इंपॉर्टेंट प्ले करेगा आपका निकोबार का पोर्ट। क्लियर? यहां पे इवन लिखा changing nature of warfare has lead to the expansion of the scope of tri command services. Clear? आगे बढ़ते बढ़ते हैं। यहां पे लिखा कि as Andaman and Nicobar is the first tri command structure in India, development of military infrastructure at Andaman and Nicobar Island is a key requirement in the India's security strategy. Again, examination point of view से important रहती है ये चीजें। क्लियर? आगे यहां पे लिखा अभी इसी न्यूज के अंतर्गत कि increased maritime interaction with the Quad countries. अब स्टूडेंट्स क्वाड कंट्रीज अगर मैं बात करूं तो देखें क्वाड, अरे क्वाड के अंतर्गत कौन-कौन से देश आ जाएंगे? <clears throat> India, USA, Japan and Australia. तो लिखा गया कि quadrilateral security dialogue is the informal strategic dialogue between the India, USA, Japan and Australia with the shared objective. अब ये क्या शेयर कर रहे हैं, क्या एम है इनका? To ensure and support a free, open and the prosperous Indo-Pacific region. Important है जी यहाँ पे। यहाँ पे क्वाड के लिए बताया गया कि जो क्वाड बना, जो क्वाड के देशों के बीच में अंतर्गत इन देशों के बीच में जो बातचीत रहती है, जो डायलॉग्स शेयर किए जाते हैं वो बेसिक रहते हैं, वो किस आधार पे रहेंगे? वो रहेंगे free, open and the prosperous के ऊपर, जो इंडो पैसिफिक रीजन की बात की गई है।
एंड नेक्स्ट यहाँ पे बात की गई कि there has been a sharp increase, अब एकदम से शार्प इंक्रीज कर दिया भारत की तरफ maritime interaction with the Quad countries on a bilateral basis centered around the information sharing on maritime domain awareness. याद रखें maritime domain awareness in the Indian Ocean region and the Indo Pacific region. Clear? कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा maritime domain awareness MDA is defined by, अब इसको कौन डिफाइन करता है? इसको डेफिनेशन दिया गया इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा। क्लियर? ये एक ऐसा effective understanding of anything associated with the maritime, ये एक ऐसी चीज है जो ये मैरीटाइम के अंतर, जो मैरीटाइम के रिलेशंस में है उसी को एसोसिएट कर रहे हैं। That could impact the security, safety, economy and environment of the country. Clear? यहां पे मैं अब आप लोगों के लिए इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के लिए डाटा ऐड ऑन करवाना चाहूंगा। तो स्टूडेंट्स यहां पे थोड़ा सा आप लोग डाटा ऐड ऑन कीजिए about the international maritime organisations के लिए। तो लिखिए इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन। अब स्टूडेंट्स ये क्या चीज है आप लोग बस यहां पे नोट करें। नंबर वन, एक तो याद रखिएगा it is a specialised agency of United Nations. United Nations की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। अगर हम लोग बात करें कि इसकी मेन रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या हैं, इसकी मेन रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या हैं, to improve the safety, security of international shipping and prevention of marine and atmosphere pollution by ships. Clear है? और अगर और भी डाटा ऐड ऑन किया जाए स्टूडेंट्स तो establish by means of convention जो अडॉप्ट किए गए under the auspice of the United Nations in Geneva. ठीक है, अब कौन कब? On seventeenth of March 1948। Clear है students? And meet for the first time in January 1959। Clear है स्टूडेंट्स? 1948 में इसका संगठित किया गया था और 1959 में ये पहली बार मिले थे। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। तो यहां तक क्लियर है आपका। आगे देखा जाए तो कि भारत ने इंडिया हैज लॉजिस्टिक एग्रीमेंट, अब भारत का लॉजिस्टिक एग्रीमेंट भी है with the three quad countries, याद रखिएगा। और वो कौन-कौन है? एक आ रहा है आपका Australia, Japan and the USA. Clear? India has also signed maritime information sharing agreement with Australia and Japan, and a similar agreement is in the work with the United States of America. Again, prelim perspective से ये डाटा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। भारत ने लॉजिस्टिक एग्रीमेंट साइन किया हुआ है यूएसए के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ और जापान के साथ। Even maritime information sharing agreement share कर, एग्रीमेंट कर रखा है ऑस्ट्रेलिया जापान के साथ, और सेम इसी तरीके का एग्रीमेंट यूएसए के साथ भी वर्किंग में है। क्लियर? तो <clears throat> ये न्यूज यहां तक खत्म होती है। स्टूडेंट्स, कुछ न्यूज ऐसी होती है जो काफी टाइम कंज्यूमिंग होती है, उनमें से हमारी एक ये थी कि USA refuelling at Andaman and Nicobar island. Clear? और काफी इंपॉर्टेंट भी थी। तो आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहने वाली है NCERT books in the Indian sign language. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 2 के लिए। क्लियर? शुरू करें <clears throat> तो देखिए यहां पे लिखा गया कि Indian sign language research and training centre, Bharat का जो sign language research and training centre है and national council of educational research and training NCERTs, ये दोनों ने मिलकर एमओयू साइन किया, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है sorry, to make NCERT text books, यानी कि जो एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक्स हैं वो असेसिबल हो जाएं to the hearing impaired students in sign language. Important. Clear? आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा कि NCERT text books, teachers handbooks and other material for the class first to class 12th of all subjects in Hindi and the English medium would be converted into the Indian Sign Language in the digital format. Clear है? और यहां पे मेंशन किया गया कि it is a step toward the fulfilling the needs of rights of person with a disability act. यहां पे ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी कि जो ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया ये किस आधार पे किया गया था, ये बेस क्या था स्टूडेंट्स। यहां पे मैंने ये चीज को आपके लिए फोकस करवाया है कि जो हम लोग इंडियन साइन लैंग्वेजेस के अंतर्गत भारत की एनसीईआरटीज को डिजिटली करने जा रहे हैं वो रहेगा एक बेसिक नेसेसिटी को फुलफिल कर रहा है under the rights of person with disability act 2016 and the new education policy 2020। Clear? बढ़े आगे। <clears throat> तो यहां पे लिखा गया कि साइनिंग ऑफ द एमओयू अब is based on the United Nations Children Funds UNICEF initiative. Again important. ये किसके आधार पर रखा गया? यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड्स यानी कि यूनिसेफ इनिशिएटिव, इनिशिएटिव जिसको बोला गया accessible digital text books for all. Clear students? Okay, आगे बढ़ते हैं। यहां पे देखिए अब आगे लिखा so far hearing impaired children used to study. अब क्या है, जो हियरिंग इंपेयर्ड चिल्ड्रंस है वो ज्यादातर क्या पढ़ते हैं, ओनली थ्रू द वर्बल और the written medium, through verbal और written medium. Now they can study through the Indian sign languages which is same all over the country. ठीक है, तो ये किसके अंडर आता है? ये आता है राइट्स ऑफ प्रोटेक्शन और न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 को लेकर। क्लियर है? मैं इसकी बात कर रहा हूं students, rights of person with disability act 2016 and new education policy 2020। Clear है? आगे बढ़ते हैं।
तो यहां पे लिखा कि in the childhood days cognitive skills of the children are developed and it is very necessary to provide them educational material as per their learning needs. Okay, it will not only enhance their vocabulary. अब इस तरीके से स्टूडेंट्स की vocabulary enhance होगी, but also enhance their capabilities to understand the concept. Clear? आगे बढ़ते हैं। अब अगर बात की जाए इंडियन साइन लैंग्वेजेस की, तो वो क्या चीज रहते हैं, तो देखें लिखा कि broadly it is a set of hand and the facial gestures. ये एक set of hands and the facial gestures used to communicate most often by hearing and the speech impaired. Important. Clear? और it has its own grammar. यहां पे लिखा गया कि इंडियन साइन लैंग्वेजेस की एक अपनी ग्रामर है, सिंटैक्स है एंड द रीजनल डायलेक्ट्स। इनकी अपनी grammar, syntax and the regional dialects होते हैं, specially different gestures for the same word और सेंटिमेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, आपके लिए मैं फिर से एक चीज बोलना चाहूंगा, मैं हर एक सेशन में बोलता हूं, किसी भी स्टूडेंट को कोई न्यूज को लेकर कोई डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। क्लियर है? और दूसरी बात, हर एक सेशन की PDF आप लोग डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाकर वहां पे लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके आप लोग सेम सेशन की PDF डाउनलोड इजीली कर सकते हैं। ओके, और थर्ड पॉइंट यहां पे लिखा गया इंडियन साइन लैंग्वेजेस के अंतर्गत ही, the main difference from the spoken language lies in form. Sign language are visual, spoken ones are auditory. Clear? Sign language is recognized as an official language. इसको ऑफिशियल लैंग्वेज का भी दर्जा दे दिया गया है in many countries across the world like the United States of America. Important. Clear है? <clears throat> आगे बढ़ते हैं। अब लिखा गया कि according to the World Health Organization, अब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग क्या हुआ 2018 के अंदर, the prevalence of hearing impaired यानी कि HI in India is around 6.3%। तो कितने पीपल हो गए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत 2018 में भारत के लिए 63 million people suffering from the significant auditory loss. Correct? Next आया कि the larger percentage of Indian population, अब भारत की ज्यादातर जनसंख्या also suffer from milder degrees of hearing loss and unilateral hearing loss, जिसको बोल दिया गया वन साइडेड। ओके, आगे बढ़ते हैं, लिखा nearly 50% of the deafness can be prevented. अब क्या है, 50% जो डेफनेस है उसको बचाया गया if primary health care approach is adopted for otological care, यानी कि care of ear and disease across the world. Clear है, जो प्राइमरी हेल्थ केयर अप्रोच को अगर हम लोग अडॉप्ट करते हैं तो पूरे वर्ल्ड के अंदर 50% डेफनेस को हम लोग रोक सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं। अब आगे लिखा गया कि national programme for the prevention and the control of the deafness के अंतर्गत जो लॉन्च किया गया था 2006 के अंदर is an effort to tackle the high incidence of deafness in the country. Clear students, in the view of the preventable nature of this deaf of this disability. Okay, आगे चलते हैं तो Indian sign language research and training centre के अंतर्गत क्या चीज है, आप लोग यहां पे फोकस कर रहे हैं। तो क्या लिखा गया कि जो Indian sign language research and training centre है is an autonomous national institute of department of empowerment of persons with disability. और कौन से मंत्रालय के ये अंदर आ रहा है, ये आ रहा है ministry of social justice and empowerment. यहां पे मैं हाईलाइट कर रहा हूं। ये चीज स्टूडेंट्स इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए, ministry of social justice and empowerment. Clear है, इंपॉर्टेंट भी है, प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगा। और इसको बनाया कब गया, एस्टैब्लिश किया गया था 2015 में। नेक्स्ट पॉइंट लिखा कि इट इज डेडिकेटेड। अब ये डेडिकेट किसको किया गया, कहते dedicated to the task of developing man power for popularizing the use of Indian Sign Language, teaching, conducting research in the Indian Sign Languages. Clear? कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़ते हैं, एनसीईआरटी को देखिए। एनसीईआरटी एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है, याद रखें एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है जो भारत के मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत आती है, विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर। अब एनसीईआरटी किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो है एक तो number one ensuring the quality improvement in schools education, <coughs> sorry, by undertaking and promoting research in the areas related to the school education, correct. Second, वो यहां पे लिखा गया कि प्रिपेयर करेंगे और पब्लिश करेंगे मॉडल टेक्स्ट बुक्स को, सप्लीमेंट्री मटेरियल्स को, करेक्ट है। और हमारे पास थर्ड पॉइंट क्या आता है कि develop and disseminate innovative educational techniques and practices. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक?
आगे बढ़ते हैं। लिखा एक्ट एज नोडल एजेंसी, ये एक नोडल एजेंसी का काम करेंगे for achieving the goals of universalisation of elementary education. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? Shall we proceed further? अब हमारे पास नेक्स्ट न्यूज आती है कि Nag missile anti tank guided missile के लिए, और ये न्यूज आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है फॉर द जीएस पेपर 3 के लिए। ठीक है, shall we start students? Okay, अब मैं शुरू करता हूं आज की हमारी थर्ड न्यूज को। तो देखिए यहां पे क्या चीज है, तो लिखा गया the final user trial of third generation anti tank guided missile Nag was carried out successfully from the Pokhran range in the Thar Desert, Rajasthan. Important है। थर्ड जनरेशन की एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल जिसका नाम है नाग, उसको सक्सेसफुली टेस्ट किया गया एट द पोखरान रेंज, जो आपको थार डेजर्ट राजस्थान में मिलेगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। लिखा कि the Nag missile has been developed. अब जो नाग मिसाइल है उसको डेवलप किया गया to strike and neutralize highly fortified enemy tanks. It also has night strike capabilities. Clear? आगे बढ़े। लिखा कि anti-tank guided missiles are missile system that can strike and neutralize armored vehicles such as tanks. It has minimum range of 500 meters and the maximum range of 4 kilometers. Clear? ये बात की गई है आपकी नाग मिसाइल की। ओके, और यहां पे मैं आपके लिए एक डाटा ऐड ऑन करना चाहूंगा कि strike and neutralize highly fortified enemy tanks को लेकर। Clear? And what about the Spike anti tank missiles? तो देखें यहां पे हम बोलते हैं यहां पे स्पाइक एंटी टैंक मिसाइल। तो क्या चीज है स्टूडेंट्स यहां पे देखिए, लिखा गया कि these are the fourth generation anti tank missile developed and manufactured by the, अरे किसने बनाया और किसने मैन्युफैक्चर किया students? Manufactured by the Rafael Advanced Defence System. और ये किसका सिस्टम है? इजराइल का। क्लियर? और हालांकि आपने पॉइंट देख भी लिया, बट मैं फिर से भी लिख देता हूं, इसकी रेंज आपको 4 किलोमीटर तक मिलती है। और थर्ड पॉइंट रहता है, कहते it is operated in fire and forget mode, मतलब चलाकर एक बार भूल जाओ। क्लियर स्टूडेंट्स? ओके, आगे बढ़ते हैं। तो लिखा गया कि जो third generation fire and forget category system है, Nag system, as imaging infrared seekers to lock on the target before launch. ये मतलब लॉन्च होने से पहले अपने टारगेट को लॉक कर लेते हैं। क्लियर? लिखा in the top attack mode the missile is required to climb sharply after the launch and travel at certain altitudes, then plunge on the top of the target. In the direct attack mode, the missile travel at lower altitude, directly striking the target. Okay? Next आया, लिखा कि it has a capability, अरे इसकी कैपेबिलिटीज भी हैं to defeat main battle tanks equipped with the composite and the reactive armors. लिखा कि जो वर्जन है नाग एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स का, वो DRDO is currently in the final stage of the development of helicopter launch version of the Nag. अब जैसा कि हमने टैंक, टैंक से लॉन्च किया, आप पिक्चर को देख पा रहे हैं यहाँ पे Nag anti tank guided missile. Similarly DRDO अब फाइनल स्टेज पे आ चुका है कि हम लोग हेलीकॉप्टर लॉन्च वर्जन बना दें नाग का, कॉल्ड हेलेना। याद रखें टैंक्स के लिए बना दिया गया ATGM और हम लोग DRDO बना रहे हैं हेलेना की helicopter launched version of Nag, which has undergone successful test in 2008. Clear?
सिग्निफिकेंसेस क्या हैं? कहते with this final user trial, जो आपका नाग है वो एंटर करता है प्रोडक्शन फेज में। The missile will produce by the DRDO, so बिल्कुल I am sorry, not DRDO, it's a defence public sector undertaking PSUs और Bharat Dynamics Limited, whereas Ordnance Factory Medak will produce the Namika. Okay, आगे लिखा गया कि this means that Indian Army will no longer have to import this weapon from the either Israel or from the USA for the range of 4 kilometers. ये हमने बात की है किसकी? स्पाइक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल की, जो भारत यूएसए और इजराइल से इंपोर्ट करवाता था। यहां पे लिखा कि it was due to unavailability of the credible anti-tank weapons that India had to buy around 200 pieces of Spike anti-tank guided missile, जो अभी रिसेंटली हमने डाटा एड ऑन किया किसके ऊपर students? Spike anti-tank guided missiles के ऊपर, जो इजराइल से हमने परचेज की थी as emergency purchase after the aggression by the People's Liberation Army in Ladakh. Recently हमने 200 पीसेस को ऑर्डर परचेज किया है स्पाइक एंटी गाइडेड मिसाइल्स का इजराइल से। क्यों? क्योंकि हम लोग जो थ्रेट को फेस कर रहे हैं by the People's Liberation Army in Ladakh, Galwan घाटी में, पैंगोंग सो लेके फिंगर्स को लेकर जो डिस्प्यूट हुआ है। क्लियर? फर्दर देखा गया कि द आर्मी इज करंटली, जो आर्मी है भारत की, is currently using second generation Milan 2T and Conquer anti-tank guided missiles and has been looking for about third generation missiles which are import, important for stopping advancing enemy tanks. Okay? और अगर बात की जाए अदर मिसाइल सिस्टम्स की, missile have been developed by the India under Integrated Guided Missiles Development Program. Important. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? और ये आपके लिए प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे मैंने फिर से पिक्चर कटिंग की है आप लोगों के लिए, ये इंपॉर्टेंट रहेगी। लिखा जो आपकी Nag anti tank guided missile trial है was continuation of a series of missile test जो कंडक्ट की जाती हैं डीआरडीओ के द्वारा in the last one and half month. Even DRDO ने बोल दिया है कि वो successfully test India's first indigenous anti radiation missile. याद रखें भारत ने एंटी रेडिएशन मिसाइल को भी रिसेंटली टेस्ट किया।
क्लियर है? एंटी रेडिएशंस को, जिसका नाम रखा गया नेम्ड रुद्रम, और वो है supersonic missile assisted release of torpedoes. एक स्मार्ट सिस्टम को भी हमने टेस्ट किया, टॉर्पेडो जो सबमरीन्स में यूज किया जाता है। Nuclear capable missile Shaurya, naval version of the BrahMos and hypersonic technology demonstrated vehicle, जिसको आप लोग बोलते हो एच एस टी डी वी। ये इंपॉर्टेंट रहेगा डाटा स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए, डिफेंस को लेकर काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, <clears throat> अब अगर मैं बात करूं यहां पे कि integrated guided missile development programme को लेकर, तो देखिए यहां पे लिखा कि जो आपका integrated guided missile development programme है वो कंसीव किया गया था by the doctor APJ Abdul Kalam, बिल्कुल, to enable the India attain self sufficient in the field of missile technology. I am sorry, Abdul Kalam ji के द्वारा इसको अडॉप्ट किया गया था ताकि भारत भी सेल्फ सफिशिएंट हो जाए मिसाइल्स के क्षेत्र में। ठीक है, it was approved by the government of India in the 1983 and completed in the March 2012। यहां पे ये चीज फिर से इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है प्रीलिम पर्सपेक्टिव स्टूडेंट्स। क्या चीज है ये देखिए, एक मिनट, यहां पे लिखा जो 5 मिसाइल्स हैं जो पटना का नाम दिया गया developed under this programme. Patna stand for your, P stand for Prithvi, वो क्या चीज है? Short range surface to surface ballistic missile. Okay, फिर आता है ए अग्नि, जिसके 5 वर्जन है, बैलिस्टिक मिसाइल है विद डिफरेंट रेंजेस, अग्नि 1 2 3 4 एंड 5। और पटना में टी स्टैंड्स फॉर त्रिशूल, ये भी short range low level surface to air missile है। And N stands for Nag, that means the third generation anti tank missile जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं। क्लियर? एंड लास्ट में ए स्टैंड्स फॉर आकाश, यानी कि medium range surface to air missiles. Correct है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे बढ़े। सो, हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज रहेगी एंटीबॉडीज के आधार के ऊपर। तो देखिए हमारी नेक्स्ट न्यूज है monoclonal antibodies for the COVID 19, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 3 के लिए। Student just give me 1 minute.
तो मैं शुरू करना चाहूंगा यहां पे। <clears throat> तो यहां पे लिखा कि the International AIDS Vaccine Initiative, याद रखें the International AIDS Vaccine Initiative and Serum Institute of India जो पूना के अंदर है, इन दोनों ने अनाउंसमेंट किया एक एग्रीमेंट को लेकर with Merck, a science and technology company है, to develop SARS-CoV-2 neutralizing monoclonal antibodies. Important, <clears throat> याद रखें International AIDS Vaccine Initiative and the Serum Institute of India जो पूना के अंदर है, इन दोनों ने एक एग्रीमेंट किया किसके साथ, with the Merck, a science and technology company, ताकि ये तीनों मिलकर jointly SARS-CoV-2 neutralizing monoclonal antibody बना सकें, which will be used to address the COVID-19 pandemic. Clear? कोई डाउट तो नहीं है। अब अगर मैं बात करूं, International AIDS Vaccine Initiative is a non profit scientific research organisation जो डेडिकेट करते हैं to addressing the urgent global health challenges को। इट हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यूयॉर्क में, यूएसए। Clear students? और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो महाराष्ट्र के पूना शहर में आपको देखना है, is the world's largest vaccination manufacturer, याद रखिए। क्लियर? <clears throat> आगे लिखा मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज को लेकर कि एक ऐसी एंटीबॉडी है जो प्रोटीन्स हैं produce naturally by the immune system, naturally बनाया जाएगा इम्यून इम्यूनिटी से, that target a specific foreign object antigen. They are called monoclonal antibodies, MABs, which they are produced by the clones derived from a single parent cell. Okay students, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा आप लोग। आगे बढ़ता हूं। अब मोनोक्लोनल एंटीबॉडी क्या चीज रहती है, तो लिखा गया कि they are man made proteins just like human antibody in the immune system, बिल्कुल, और they are made by cloning a unique white blood cells. Even जो मैब्स हैं वो एक मोनोवेलेंट एफिनिटी है, यानी कि the part of an antigen that is recognized by the antibody. ये एक बेसिक डेफिनेशन है समझाने के लिए कि मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज क्या चीज हैं। और they are designed to perform many roles. अब इसको बनाया गया ताकि कई रोल्स प्ले कर सके, like they can be used to carry drugs, toxins, radioactive substances directly to the affected cell. Clear?
अब मैब्स एंड कोविड 19 क्या करते हैं? Neutralizing monoclonal antibodies against SARS-CoV-2 were co-invented by the IAVI and Scripps researchers. Clear? They are widely considered to be promising candidate for the COVID-19 treatment and the preventions. यहाँ पे आपके लिए ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी प्रीलिम पर्सपेक्टिव से कि मोनोक्लोनल एंटीबॉडी कैरी करेंगे drugs, toxic and radioactive substances को directly to the affected blood cells, sorry affected cells, not blood cells. अब देखें, encouraging result for the COVID-19 antibody treatment have emerged from preclinical research from the initial clinical trials. कि mAbs also have the potential to play an important complementary role to the COVID-19 vaccines. अब एंटीबॉडी की बात कर लीजिए, जिसको आप लोग इम्यूनोग्लोबुलिन भी बोलते हैं। Immunoglobulin is a protective protein, ये एक प्रोटेक्टिव प्रोटीन का काम करते हैं जो प्रोड्यूस किया गया by the immune system. Clear है? In response to the presence of foreign substance, जिसको आप लोग एंटीजन बोलते हो। फॉरेन सब्सटेंस को क्या बोल दिया गया? एंटीजन। क्लियर? कहते हैं a wide range of substance are regarded by the body as antigen. Clear? As antigen, including diseases causing organisms and the toxic materials. Correct? Even antibody recognize and attack on antigen in order to remove them from the body. Correct है स्टूडेंट्स? आगे बढ़े, ये बेसिक बताया गया है एंटीबॉडी को लेकर। तो हमारी आज की next news forex reserves important रहेगी जीएस पेपर 3 के लिए। शुरू करें? <clears throat> ओके, तो देखें ध्यान से, यहां पे लिखा गया कि अकॉर्डिंग टू द भारत का central bank, Reserve Bank of India data, the country's foreign exchange, जिसको आप लोग फॉरेक्स बोलते हो, reserves touch a life time high of, वो कितना आ गया? वो आ चुका है 552.12 US billion dollars. Clear है? After it surged by the, अब कितना था पहले? 3.615 billion US dollars in the week end of 16th October 2020. Correct students?
तो लिखा गया कि अब इतना उछाल आया जो the rise in the total reserves, क्यों? Due to the sharp rise in the foreign currency assets, a major component of the overall reserves. Clear? अरे क्यों आया, इसके पीछे बेस था वो था जो एकदम उछाल आ गया, राइज हो गया फॉरेन करेंसी एसेट्स में। क्लियर? आगे बढ़ा जाए तो लिखा कि जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं आर एसेट्स, वो एक एसेट की तरह है, held on the reserve by the central bank in foreign currency, बिल्कुल, which can include, जो इसके अंदर क्या क्या इंक्लूड किया गया, bonds, treasury bills, other government securities, and it need to note that most foreign exchange reserves are held in the US dollars. ज्यादातर हम लोग डॉलर्स के अंदर रखते हैं फॉरेन रिजर्व्स को। क्लियर? नेक्स्ट लिखा these assets serve many purposes. अरे ये जो एसेट है वो कई चीजों को सॉल्व कर देगा, but are most significantly held to ensure that central bank has backup fund if the national currency rapidly devalue. अब ऐसा नहीं है कि भारत की करेंसी भी ना हो ताकि वो डीवैल्यू हो जाए और become all together insolvent. Clear? ये बेसिक इकोनॉमिक के टर्म्स हैं। अब यहां पे देखिए, Indian forex reserve include foreign goods, sorry foreign currency assets, gold, special drawing rights, reserve position with the international monetary funds. अब टॉप डॉलर के लिए यहां पे मैंने आपके लिए एक ग्राफ यूज किया। टॉप कंट्रीज चाइना आ रहा है, जापान आ रहा है, फिर भारत आ रहा है। याद रखिएगा चाइना टॉप पे है, फिर जापान, फिर इंडिया। क्लियर? अब डेटेड के अकॉर्डिंग भारत में सितंबर में कितना था, अप्रैल में कितना है, जून में कितना है, करेक्ट? आगे बढ़ते हैं, फॉरेन करेंसी एसेट्स के अकॉर्डिंग ही तो देखिए कि जो आपका फॉरेन करेंसी एसेट्स यानी कि FCA are assets that are value based, बिल्कुल ठीक है, on a currency other than the country's own currency, correct? कि FCA is largest component of the forex reserve और इसको डॉलर्स के अंदर ही हम एक्सप्रेस करते हैं कि एफसीए इंक्लूड और क्या करेगा, इफेक्ट ऑफ एप्रिसिएशन और depreciation of non US units, बिल्कुल ठीक है, एप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन को लेकर भी है, like euros, pounds, yen held in the foreign exchange reserves, exchange reserves, euros, pounds और येन्स को भी है रखा गया फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में। और currency appreciation refers to the increase in value of one currency relative to the another in the foreign market. ये बेसिक डेफिनेशन है करेंसी एप्रिसिएशन का। और डेप्रिसिएशन को क्या बोला गया, fall in the value of currency in a floating exchange rate system, यानी कि फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट सिस्टम जो मार्केट फोर्स करता है determine the value of the currency, important. Clear?
क्लियर है स्टूडेंट्स? आगे बढ़े, यहां पे ये चीज प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगा, आपका बेसिक डेफिनेशन है, करेक्ट। आगे बढ़ते हैं, स्पेशल ड्राइंग राइट्स क्या है जो हमने फॉरेन रिजर्व्स के अंतर्गत रखा हुआ है कि द स्पेशल ड्राइंग राइट यानी कि SDR is a international reserve assets जो क्रिएट किए जाते हैं आईएमएफ के द्वारा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा इन 1969 से supplemented its member countries official reserves. The SDR is neither a currency nor a claim on IMF. ये करेंसी नहीं है, ना ही हम क्लेम कर सकते हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में। Rather it is potential claim on the freely usable currencies of IMF members. The special drawing rights can be exchanged for these countries. यानी कि the value of SDR वो कैलकुलेट किया जाएगा weighted basket of major currencies, जिसके अंदर डॉलर्स आ गए यूएसए के, यूरोज आ रहे हैं, जापानीज का येन आ गया, चाइनीज का युआन आ गया और ब्रिटिश का पाउंड आ गया। अब interest rate on the SDRs, special drawing rights और स्पेशल ड्राइंग राइट्स के अंतर्गत ही is interest paid to members on their SDR holdings. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? अब नेक्स्ट चले तो reserve position in the international monetary funds के अंतर्गत क्या चीज है, तो देखिए लिखा a reserve tank position implies portion of the required quota. अरे रिक्वायर्ड कोटा है किसको लेकर, करेंसी को ले, लेकर each member country must provide to the international monetary funds that can utilize for its own purpose, जो अपने पर्पस के लिए वो यूज कर सकते हैं फंड्स को। और लिखा the reserve tank is basically an emergency account है, बिल्कुल ठीक है, that IMF international monetary fund members can access at any time without agreeing to conditions और पेइंग अ सर्विंग फी। तो इमरजेंसी के तौर पर हम लोग यूज कर सकते हैं, बट सिर्फ मेंबर्स आईएमएफ के। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? सो, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं हमारे पास न्यूज आगे भी है data, but due to the time मैं आज का सेशन यहीं तक एंड करता हूं स्टूडेंट्स। और किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, क्लियर। और मैं आशा करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफी अच्छा लगा होगा। सो प्लीज इसको ज्यादा से ज्यादा रेट करें और व्यू दीजिए। Thank you students.